I know आप एक्सपर्ट ओपिनियन के लिए रुके थे and I am late to the party just kidding this is such an important vehicle specially यहाँ Canada में। एंड एक एक स्टोरी है व्हीकल को लेकर क्योंकि Hyundai Elantra technically first vehicle थी Canada में आने के बाद जो मैंने रिव्यू की थी। एंड मेरे फ़र्स्ट जैसे रिव्यू व्हीकल थी, काफ़ी लोगों की स्पेशली स्टूडेंट्स में, ये सबसे first vehicle is own by them as a family vehicle भी फ़र्स्ट व्हीकल जब भी खरीदने के बाद थे this is the preferred choice it's ironic क्योंकि मैं हूँ दीप एंड यह है new updated 2024 Hyundai Elantra Preferred and of course लोग ऊबर वगैरह हो गया, एक बिज़नेस पर्सपेक्टिव के साइड से भी ये व्हीकल यूज़ करते हैं। सो now ये सारी चीज़ें जो मैंने फैक्टर्स बोले एंड कंसिडरिंग अब ये व्हीकल का अपडेट्स आया, क्या ये व्हीकल की पोजीशनिंग ये चेंज करती है सेगमेंट में, वही हम ये वीडियो में फिगर आउट करेंगे व्हीकल की स्पेस ड्राइव करने में क्या क्या चेंजेस है एंड अब ये अपडेट के साथ ये व्हीकल में क्या क्या चेंजेस आए। तो उसमें से ऑफकोर्स एज यूजुअल हर एक फेस लिफ्ट में जो होता है कंप्लीट न्यू फ्रंट एंड अभी आपको आता है। तो उसी में से इसका पूरा फ्रंट एंड जो है और शार्प एंड स्लीक किया गया है। क्योंकि यस अब ये काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश एंड स्लिक दिख के आता है स्पेशली साइड प्रोफ़ाइल से। पहले जैसे डे टाइम रनिंग लाइट थोड़े कर्व आते थे, अब ये पूरे आपको और हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट आते हैं एंड एक क्रोम स्ट्रिप रनिंग अक्रॉस ऐसे फुल एलईडी बार का जो है फ्रंट में आपको फील देता है। ऑल्दो ओवरऑल ये हेडलाइट्स का शेप सिमिलर ही है it's just perspective for example पहले देखो साइड से रिफ्लेक्टर जो डे टाइम रनिंग लाइट्स के ऊपर आते थे, अब ये सेम रिफ्लेक्टर जो है डे टाइम रनिंग लाइट्स के नीचे आते हैं। तो उसकी वजह से डे टाइम रनिंग लाइट्स और फ्लैटर लुक आपको देते हैं, इसलिए और ये स्लीकर पूरा ओवरऑल फ्रंट से दिख के आती है। एंड ये जो हेडलाइट्स है, अभी 2024 से फेस लिफ्ट से आपको एलईडी स्टैंडर्ड ही आएँगे, पहले से वो प्रोजेक्टर एंड थोड़ा डिफरेंट लाइट सेटअप आता था एसेंशियल एंड प्रेफर्ड में। सेम गोज अभी ये स्टैंडर्ड है एलईडी हेडलाइट सेटअप बट जो इसके luxury N line and N trim आएँगे, इसमें आपको और हाई परफॉर्मेंस एलईडीज आएँगे और और थोड़े स्क्वायर्ड ऑफ़ डिज़ाइन के होंगे वो एंड उसी के अंदर उनके टर्न इंडिकेटर्स भी अकोमोडेट किए गए। On the other hand lower trims में अलग से यहाँ बम्पर पे नीचे टर्न इंडिकेटर्स दिए गए हैं। एंड देखो यही एंगल से मैं बता रहा था व्हीकल का डिज़ाइन जो है डेफिनेटली ऐसे भी शार्प दिख के आता है बट थोड़ी सी व्हीकल जो है वो स्किनी दिख के आती है। एंड दो ऐसे चेंजेस हैं जो मुझे आपको बताने before going to the side profile is this yes अभी जो न्यू Hyundai की की आती है डेब्यू हुई थी I N six के साथ न्यू कोना में भी आपको सेम जो है की आती है Hyundai के शेप में, जिसमें आपको व्हीकल रिमोट स्टार्ट का भी अभी ऑप्शन दिया गया है। एंड साइड में यहाँ पे आपको इसका बूट ओपन करने के लिए यानी अंडे के शेप की कुछ की आती है। वैसे तो काफ़ी हल्की की है बट शेप उन्होंने डिज़ाइन चेंज किया है। एंड दूसरा है ये। <laughs> यस क्योंकि पहले इसमें वो पिप पिप वाला हॉर्न आता था so definitely the horn is change from a facelift model so definitely overall vehicle का look is much smarter now and as usual जैसे फेस लिफ्ट में होता है रिम्स की डिज़ाइन जो अभी फेस लिफ्ट के साथ चेंज हो गया। अभी करंटली प्रेफर्ड ट्रिम में आपको 17 इंच के रिम्स आते हैं two twenty five by forty five R seventeen inch का रिम्स एंड टायर्स का सेटअप है। उसके अलावा इसके मॉडल लाइनअप्स में जो है थोड़े चेंजेस किए गए, जैसे इसके ट्रिम्स आते हैं। आपको स्टिल स्टार्ट होती है एसेंशियल से देन प्रेफर्ड जो कि ये व्हीकल है विद द टेक पैक या सनरूफ पैक इसकी वजह से इसमें सनरूफ वगैरह आपको आ जाएगा। एंड इसके ऊपर आती है लग्जरी एंड देन पहले अल्टीमेट व्हीकल एक ट्रिम आती थी। सो, अभी आपको एन लाइन के साथ अल्टीमेट ट्रिम आते हैं, जिसमें लग्जरी आपको सबसे फीचर लोडेड ट्रिम मिलेगा एंड एन लाइन जो होगा वो थोड़ा और स्पोर्टियर ट्रिम होगा। Same power train continuous 201 horse power का एन लाइन में।
इसमें अभी स्टिल पावर ट्रेन कंटिन्यू किया गया, कोई भी चेंजेस नहीं है पावर पावर ट्रेन में। टू लीटर का four cylinder 147 horse power का इसमें आता है। देन स्टिल आपको इसमें जो लग्जरी ट्रेन में हाइब्रिड पावर ट्रेन आता था वो भी 148 हॉर्स पावर का सेम 1.6 लीटर का फोर सिलेंडर इंजन आता था, वो अभी भी अवेलेबल है। Now before going to the back, overall side profile में भी लाइंस वगैरह पहले के जैसे एलेंट्रा में आते थे वैसे ही है, कोई भी लाइन में प्रोफाइल में व्हीकल के चेंजेस नहीं है। ये विंडो के पीछे भी एक थोड़ी सी डिज़ाइन आती है जो most of the Kia and Hyundai vehicles में आपको देखने मिलेगी। एंड then rear side में जितना एक्सपेक्टेड था उतने चेंजेस नहीं किए गए। आपको जस्ट ये थोड़ा और थिकर जो इसका एलईडी बार आता है, एंड जैसे प्रेफर्ड ट्रिम में इसमें पूरा एलईडी बार नहीं आएगा, luxury N line and N में ही पूरा एलईडी बार आपको आएगा। एंड ये काइंड ऑफ एक हिडन इसका टेल गेट का बटन आता है, ऊपर इसका 360 कैमरा सेम आपको पहले जैसे स्टोरेज स्पेस आती थी उतनी ही आती है। And space saver spare tyre आता है, आपका जो जैकिंग वगैरह दिया है। एन लाइन ट्रिम में आपको टायर इन्फ्लेशन किट आएगा। बट बम्पर में नीचे के थोड़े से चेंजेस किए गए, आप देख रहे हो डिफ्यूजर जैसे स्टाइलिंग एंड यहाँ पे साइड में जैसे कट्स आते हैं, जैसे फ्रंट में भी जैसे लुक थोड़ा और शार्पर किया गया, पीछे भी ये बम्पर के एरिया में लोअर पार्ट में लुक और थोड़ा शार्पर किया गया है। एंड ये पूरी रेडियम की स्ट्रिप आपको नीचे अलग से आएगी। अभी मेन है back seat. This is why this vehicle is so popular. Previous generation Elantra थी उसमें बैक सीट स्पेस ही मेन कंपटीशन व्हीकल से जो है वो कम थी, but now along with the Civic ये भी व्हीकल काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है। अब ये ड्राइवर सीट है वो ऑल द वे आगे की है, पैसेंजर की सीट कम ऑल द वे पीछे है। स्टिल आप देख सकते हो there is enough space for me under the support, lower back support काफ़ी अच्छा है। It's actually a very comfortable place to be in the back seat. And एक चीज़ मुझे अच्छी लगी, ये सब ये प्रेफर्ड मॉडल है, फैब्रिक सीट्स आते हैं, पीछे भी हीटेड सीट्स नहीं आते जो इसके लग्जरी ट्रिम में आते हैं। बट ये देखो ये साइड में काफ़ी व्हीकल्स में जो है सीधा हार्ड प्लास्टिक दिया गया होता है, बट इसमें भी ये सीट्स के जैसे पूरा यहाँ पे एक सॉफ्ट कुशन उन्होंने दिया है इसका जो सी पिलर का एरिया है वहाँ पे। एंड ऑफकोर्स ये एयर बैग्स वगैरह स्टैंडर्ड आते हैं अक्रॉस द व्हीकल, आपको इवन पीछे के रो में आई थिंक सिक्स की eight air bags are standard. And now front में ऐसे लेआउट में कोई भी चेंजेस नहीं है, जैसे एक एडिशनल फीचर है। अभी ये प्रेफर्ड जो टेक पैक आता है उसी के साथ आपको एम्बिएंट लाइटिंग भी आ जाएगी। ये सिक्स की एट कलर की एम्बिएंट लाइटिंग है। दिस शोज की Hyundai really know their customer. इसमें लेदर सीट्स वगैरह कुछ नहीं है, पीछे हीटेड सीट्स नहीं है, बट एम्बिएंट लाइटिंग जरूर दी गई। So this feel feel nice touch definitely in here. Of course front में अभी ये न्यू एडिशन ऐसे कुछ लाइन्स आते हैं प्रेफर्ड मॉडल के साथ, यानी चारों सीट्स पे जो है उन्होंने दिया है। एंड ओवरऑल लेआउट वगैरह जो है सिमिलर ही है प्रीवियस, इसका जो प्री फेस लिफ्ट मॉडल है उसमें कोई भी चेंजेस नहीं किए गए। ये स्टिल आपको ब्लैंक पैनल आता है, ये एंड ट्रिम में भी ब्लैंक ही आता है। जस्ट इसका जो एन लाइन ट्रिम आता है उसका जो ड्राइव मोड बटन है जो आपको यूजुअली गियर सिलेक्टर के पास आता है, वो एन लाइन ट्रिम में यहाँ पे उन्होंने एक बटन दिया गया है एंड इसीलिए वो पैनल यहाँ पे, बट बाकी मॉडल में उन्होंने ब्लैंक ही छोड़ा है। प्रीवियस मॉडल में भी ऐसे ही आता था। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आता है, इसमें 360 कैमरा है, तो ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर, वो सारे फीचर्स, वायरलेस चार्जर आपको टॉप मॉडल में आ जाएंगे, वेंटिलेटेड सीट्स, इसमें अभी heated seats, heated steering wheel आता है, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मैंने कहा था, एंड ऑटो होल्ड वगैरह जैसे फीचर्स भी इसमें मिसिंग है। एंड प्रीमियम ऑडियो सिस्टम, इसमें बेसिक ऑडियो सिस्टम आता है इसमें। एंड ऑफकोर्स ये टेक पैकेज जो भी आता है इसमें सनरूफ भी इंक्लूडेड है उसमें। सो, ये सारा हो गया फीचर्स में। ना ड्राइविंग के मामले कोई चेंजेस है क्या? And still engine power train मैंने जैसे कहा सेम ही आता है। इसमें अभी टू लीटर का four cylinder स्टैंडर्ड पावर ट्रेन आता है, makes 147 horse power, so power में भी कोई बम्प नहीं है। Left foot on the brake, right foot on the accelerator, vehicle sports mode पे, ड्राइव मोड पे भी एंड गियर सिलेक्टर पे भी कोई लॉन्च कंट्रोल या ऐसे ब्रेक बूस्ट भी नहीं है। Still not bad. I think यही हाईलाइट था एलेंट्रा का जो इम्प्रूवमेंट था। पहले जो इसका पावर ट्रेन, ट्रांसमिशन ओवरऑल जो है कभी भी इतना एंगेजिंग फील नहीं होता था। यस, अभी भी it's nowhere near like say Honda Civic और वोक्सवैगन जेटा लेवल का अभी भी इसमें पावर ट्रेन नहीं आता, but still it it just gets the job done. Decently equipped है, काफ़ी स्टाइलिश भी, एक्सटीरियर में भी I think now spending time with this vehicle, living with this vehicle, इसका जो एक्सटीरियर लुक्स है has really grown on me, specially side front profile से जैसे व्हीकल का लुक थोड़ा अग्रेसिव एंड स्टाइलिश दिख के आता है। रियर में भी ऐसे इसका स्लोपिंग डिजाइन है, जो लाइंस आते हैं। I think overall as I said in the middle of the video as well, very smart looking vehicle. And vehicle में बाकी सस्पेंशन ट्यूनिंग रिलेटेड हो गया, तो इसका जो एन लेवल, I mean जो Hyundai एन इसका आएगा बाद में, उसमें ही थोड़े सस्पेंशन ट्यून किए गए, बट बाकी आपके अक्रॉस द मॉडल लाइनअप कोई भी सस्पेंशन ट्यून नहीं किया गया है। ओवरऑल प्लेटफॉर्म वगैरह सारा आपको अभी भी सेम ही आता है, पावर में भी अपग्रेड नहीं है। ये जस्ट आपको cosmetically new styling, new front end, क्योंकि इंटीरियर में मैंने कैसे का लेआउट जो है उन्होंने कैरी फॉरवर्ड ही किया गया है and equipment wise, feature wise भी व्हीकल सेम ही आती है। डायनामिकली भी देखा जाए व्हीकल के स्टीयरिंग व्हील भी अभी जैसे प्री प्री फेसलिफ्ट मॉडल में स्टीयरिंग फील आता था, अभी जैसे कि व्हीकल स्पोर्ट्स मोड में वैसी ही है। It's still Hyundai का स्टीयरिंग व्हील, मैंने जब भी एलेंट्रा थी तभी कहा था it's still the best one, कभी भी Hyundai Elantra में आया, but even now compare to a Jetta और अ मैज़डा 3 और uh, दूसरी मेन इसकी जो होंडा सिविक व्हीकल है, जो steering still lacks in terms of communication, feedback, कुछ भी कनेक्शन नहीं है जब व्हीकल ड्राइव करते हैं वो। I think यही मेन एलेंट्रा का एक रूम था इंप्रूवमेंट का जो फेसलिफ्ट के साथ नहीं हुआ है। सो ड्राइविंग के मामले में even if you are going with a 2023 Elantra आपको कोई डिफरेंस फील नहीं होगा, and if you are going to get a good deal on a 2023 Elantra, just go with it. So still compared to the competition vehicle, this vehicle stand where it was. Looks I would say कि और थोड़ा सिविक से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर हो गया है, साइड प्रोफाइल्स वगैरह जैसे उसके लाइट्स वगैरह आते हैं, जैसे न्यू अकॉर्ड वगैरह आते हैं उससे काफ़ी सिमिलर हो गया है। सो एक्सटीरियर लुक्स के मामले में व्हीकल और थोड़ी प्रीमियम दिख के आती है। So when it comes to actually buying this vehicle, अगर आप कंसिडर कर रहे हो, आपने ऑलरेडी बुक किया है, ऐसे कुछ क्रूशियल डिसीजन मेकिंग चेंजेस ये व्हीकल में चेंजेस नहीं लाए गए। सो उसके से if you are going with the vehicle definitely go with it. Just मैंने जैसे कि बार बार वीडियो में रिपीट किया है, लुक्स में ओवरऑल व्हीकल के एक्सटीरियर में चेंजेस है, पावर ट्रेन वगैरह still carried forward, same 2024 Civic भी सिमिलर पैसे पहले जैसे आती थी 2023 वैसे ही कैरी फॉरवर्ड की गई है। And lastly compare to the competition vehicle, क्या ये गाड़ी की पोजीशनिंग चेंज होती है? नो, क्योंकि मैकेनिकल या ऐसे कोई भी चेंजेस व्हीकल में नहीं किए गए। कॉस्मेटिकली एलेंट्रा पहले से सेगमेंट में सबसे स्टाइलिश व्हीकल थी and I think that still continues. Other vehicles I still prefer like Civic का लुक हो गया, जेटा का लुक का, more on the subtle side का भी जो पर्सनली क्लीन डिज़ाइन है वो पहले से ही मुझे अच्छा लगते आ रहा है।
So I hope you like this video. मैंने जैसे कहा था, it's still a great overall package and still a highlight in the segment. So I hope you like this video. And मैंने जैसे वेबसाइट के बारे में बोला था, पार्टनर प्रोग्राम के भी बोला था, if you are looking to buy this new Hyundai Elantra to get the best deal in Ontario. So जैसे आप चैनल को सपोर्ट जारी रखते हैं, वेबसाइट को भी वैसे ही सपोर्ट जारी रखना। And now with that, that's it in this one. See you in next one.